पे। चलिएगा एक सेशन की शुरुआत करेंगे और आज railway के सबसे महत्वपूर्ण सब्जेक्ट्स में से एक फिजिक्स का आज हम लोग सेशन लेने वाले हैं। तो भैया फिजिक्स तो पढ़ा जाएगा धुआंधार, लगातार, शानदार, लेकिन यदि यार आप एसएससी और railway एग्जाम की तैयारी कर रहे हो ना और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और जो लोग ये शिकायत करते हैं ना सर आपकी आ, वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं आता है, कई दोस्त लाइव में शिकायत करते हैं कि सर नोटिफिकेशन नहीं आता है, तो मेरे भाई मेरे दोस्त जितने भी मेरे स्टूडेंट्स हैं प्लीज बेल आइकन को प्लीज प्रेस कर दीजिए, तो आपको क्या मिलने लगेगा, नोटिफिकेशन एकदम बेहतरीन लल्लन टॉप मिलने लगेगा। शुरुआत करते हैं अपने सेशन की दोस्तों, और सेशन की शुरुआत में जैसा कि दोस्तों हम लोग हमेशा जब तक ये मॉक बैच स्टार्ट नहीं हो जाए आपको मैं इन्फॉर्म करता रहता हूं कि दोस्तों rrb ntpc का मॉक बैच चल रहा है, जो दोस्तों आपके अक्टूबर बारह अक्टूबर से स्टार्ट हुआ है, मतलब अभी कल से। और दोस्तों इसी तरीके का हम लोग का एक और बैच है जो कि क्रैश कोर्स बैच है, NTPC क्रैश कोर्स। तो भैया ये NTPC क्रैश कोर्स बैच, ये दोनों ही बैच आप मेरे referral code Y one eighty two से बासठ परसेंट ऑफ पे ले सकते हैं। कितने परसेंट? बासठ परसेंट ऑफ पे। अगर आप चाहें तो rrb ntpc के टेस्ट सीरीज भी ले सकते हैं Y one eighty two code के जरिए, वो भी बहत्तर परसेंट ऑफ पे, ठीक है, बहत्तर परसेंट ऑफ पे। तो ये रहा आपका कोड। चलिएगा पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे लाने जा रहा हूं मेरे दोस्तों, तो जरा थोड़ा तैयार रहिएगा, ठीक है। चलिए पहला, न्यूटन के गति के प्रथम नियम से किस राशि की परिभाषा मिलती है? Which amount is defined by Newton's first law of motion. दोस्तों न्यूटन के प्रथम नियम को हम लोग जड़त्व का नियम भी कहते हैं, लॉ ऑफ इनर्शिया भी कहते हैं। और दोस्तों न्यूटन के प्रथम नियम से ही हम लोगों को बल की भी परिभाषा मिलती है। आज का एक बात बता दे रहा हूं, आज मैं डिटेल नहीं बताऊंगा, आज फिजिक्स का आप लोगों का मैं एक टेस्ट लूंगा और इस टेस्ट में लास्ट में सभी लोग अपना नंबर, टेस्ट सीरीज लगा रहा हूं, बहुत बढ़िया मोहम्मद आशफ, सभी लोग अपना नंबर काउंट करते रहना कि आज के फिजिक्स के बीस क्वेश्चन में आपके कितने मार्क्स आए, ठीक है ना। तो आज डिटेल नहीं, सिर्फ और सिर्फ आंसर बताऊंगा। एक किलोवाट आवर का मान होता है, सोच समझ के आंसर करिएगा, एक किलोवाट आवर का मान कितना होता है? तो भैया और सब लोग अपना कैलकुलेट करते रहना, बेईमानी कोई ना करे, लास्ट में सब लोग बताना कि यस सर हम लोगों ने इतने बीस क्वेश्चन के आज आपके एमसीक्यू फिजिक्स के टेस्ट में हम लोग कितना नंबर पाए हैं, इस लाइव टेस्ट में कितना नंबर पाए हैं। ए ऑप्शन इसका करेक्ट है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, ठीक है, आपके स्क्रीन पे ये रहे, कोई वस्तु अधिकतम भारशील हो जाती है, the maximum weight an object become, air में, वाटर में, हाइड्रोजन में या वैक्यूम में। ये वाला आंसर तो आप लोग कर दोगे क्योंकि पढ़ाए हुए क्वेश्चन से आए हैं, ठीक है। मदन मोहन दलाई कह रहे हैं sir S S C C H S L G S के क्वेश्चन आपके पढ़ाए हुए क्वेश्चन से पांच क्वेश्चन मिल गए sir, thank you so much. बहुत बढ़िया दोस्त। और इस क्वेश्चन का आंसर वैक्यूम, निर्वात, ठीक है ना, वैक्यूम या निर्वात। तो भैया जैसे बटरफ्लाई साहब का पिछला क्वेश्चन गलत हो गया, मैं आपके कमेंट को पकड़ लिया भैया, ठीक है। अगला, विद्युत मोटर में विद्युत ऊर्जा किस रूप में रूपांतरित होती है? What energy is converted into electrical motor. एक ऐसा क्वेश्चन आपका डायनेमो, मोमबत्ती, जैसे कि मोमबत्ती की energy, chemical energy, light energy सब में निकलती है, तो ऐसा एक क्वेश्चन रहेगा। आज आपका लाइव टेस्ट चल रहा है, बीस क्वेश्चन रहेंगे, आपको लास्ट में बताना है कि आपने बीस आउट ऑफ कितने मार्क्स पाए हैं। तो भैया कैलकुलेट करते रहिएगा, ठीक है। आज मैं डिटेल नहीं आज मैं डिटेल नहीं बताऊंगा, आज आपका टेस्ट लूंगा, सरप्राइज टेस्ट फिजिक्स का। तो विद्युत मोटर, चौथे क्वेश्चन का आंसर पहले मैं देखूंगा। भाई जो लोग स्किप करें वो लोग स्किप कर देंगे, लेकिन जिनका गलत हो वो minus two twenty five point two five अपने नंबर में घटा लेंगे, ठीक है ना। एक बटा चार निगेटिव मार्किंग अपने में से घटा करके, और तब ईमानदारी से बताना जो लोग गलत करें। अब जो स्किप कर देंगे उनकी तो बात ही अलग है। अगला, कार स्टीयरिंग इंक्लूड्स, पहले इंग्लिश वाले इस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले लें, ठीक है ना। अब मैं दे रहा हूं इसको हिंदी में। कार के स्टीयरिंग में शामिल होता है एक एकल बल, मतलब आप कहोगे सिंगल फोर्स, ठीक है। दो बल एक ही दिशा में कार्य करते हैं, एक ही दिशा में कार्य करते हैं। दो बल जो अलग अलग रेखाओं पर तथा विपरीत दिशाओं में कार्य करते हैं, या बलों का एक युग्म जो विपरीत दिशाओं में तथा उसी रेखा पर कार्य करता है। तो दोस्तों याद रखना, पांचवें का आंसर क्या आ रहा है भाई, जरा देखें। पांचवें क्वेश्चन का आंसर आ, पांचवें क्वेश्चन का आंसर क्या आ रहा है? तो दोस्तों डी ऑप्शन, ये जो बलों का एक युग्म जो विपरीत दिशाओं में तथा उसी रेखा पर कार्य करता है। अंकित दुबे, मोहम्मद आसफ, वासुदेव रावत, कौशल सिंह, कीनू, तपस कुमार जेना और साची पांडे जी। जरा भैया अगला क्वेश्चन, पांच क्वेश्चन हो चुका, यहीं पे देख लो कि आप कितना सही किए हो कितना गलत किए हो, आपके कमेंट में मैं जुड़ा हुआ हूं। नेक्स्ट, ग्रहों की चाल से संबंधित नियम किसने दिए थे? ये वाला आ गया आसान क्वेश्चन। सर ये टेस्ट में ऐसा क्वेश्चन आपने दिया कि एक नंबर हम सब लोग पाएंगे। बात तो सही है क्योंकि सभी को पता है केपलर ने दिया था, केपलर ने दिया था ग्रहों की चाल से संबंधित नियम। कल से भैया एकदम धुआंधार ताबड़तोड़ हिस्ट्री स्टार्ट होगी, चार दिन बहुत डेप्थ में जाकर के समझाई जाएगी, तो कल से जुड़ना मत भूलना।
जहाजों में समय मापने के लिए प्रयुक्त उपकरण है। तो सर एक बात तो तय है कि गोल्वेनोमीटर तो नहीं होगा, ठीक है सर। अब उसके बाद सोनोमीटर, क्रोनोमीटर और बोलोमीटर, इन सब में से एक ही ऑप्शन है दोस्तों। एक तो देखो मैंने एलिमिनेट कर दिया आपके लिए, लाइव टेस्ट में से एक एलिमिनेट कर दिया। अब भैया आप बताएंगे, देखो किसका क्या आंसर आ रहा है। बिल्कुल दोस्त, सातवें क्वेश्चन का क्रोनोमीटर आंसर सही है। जहाजों में समय मापने के लिए प्रयुक्त उपकरण क्या होता है? क्रोनोमीटर। वो ऑडियोमीटर वगैरह आपके टू व्हीलर्स में, बाइक वगैरह में लगा रहता है, ठीक है। स्पीडोमीटर स्पीड मापने के लिए, ऑडियोमीटर उनका किलोमीटर वगैरह देखता है। तो स्पीडोमीटर और ऑडियोमीटर में डिफरेंस है बाइक में, ये याद रखिएगा। अगला, निम्नलिखित में से कौन सी कोणीय वेग की सही इकाई है? Which of following which of the following is the correct unit of angular velocity. एक बात बता दूं कि आपके NTPC के पेपर में फिजिक्स के क्वेश्चंस बहुत अच्छे लेवल के रहेंगे, ये आप ध्यान दे दीजिएगा, ठीक है ना। फिजिक्स के क्वेश्चन बहुत अच्छे लेवल के रहेंगे। निम्नलिखित में से कौन सी कोणीय वेग की सही इकाई है? दोस्तों कोणीय वेग की जो सही इकाई है वो दिए गए ऑप्शंस में से, पहले मैं आंसर देखूंगा भैया, ये लोग आंसर तो देख के टिक मार देंगे, तो भाई ईमानदारी से देख के टिक नहीं कि सर देख लिए अब एक बार टिक मार दें, ठीक है। रेडियन सेकेंड। अगला, ये माइक्रोमीटर कितने सेंटीमीटर के बराबर होता है? अच्छा बताओ, क्वेश्चंस आपको कैसे लग रहे हैं? न बहुत टफ है न बहुत लेवल लो है, एक मॉडरेट जो railway लेवल के क्वेश्चंस होते हैं वो आपके, मैं ये नहीं कहूंगा कि बहुत स्टैंडर्ड क्वेश्चन है, बिल्कुल नहीं कहूंगा, क्योंकि ये मॉडरेट लेवल के क्वेश्चंस हैं। दोस्तों नौवां क्वेश्चन का answer ten to the power minus four हो जाएगा। यहां क्या भर दिया जाए sir? Ten to the power minus four. बस आगे बढ़ते हैं। बहुत छोटे समय को मापने के लिए किस घड़ी का प्रयोग किया जाता है? कई लोग इसका गलत करने वाले हैं, मैं एक बार कमेंट देखूंगा, क्योंकि जो दोस्त लेट लेट में जुड़े हैं उनको बता दूं दोस्तों, ये बीस क्वेश्चन का एक टेस्ट हो रहा है। गलत होने पे आप माइनस एक बटा चार अपने मार्क्स को करेंगे। लास्ट में अपने टोटल मार्क्स कमेंट बॉक्स में जरूर लिखेंगे कि किसने कितने मार्क्स पाए, ठीक है ना, किसने कितने मार्क्स पाए। बहुत छोटे समय को मापने के लिए किस घड़ी का प्रयोग होता है दोस्तों, याद रखिएगा। देखो जैसे दसवें का ए बता रहे हैं आपके कई दोस्त, तो भैया देखो दसवें का ए <laughs> अच्छा ठीक है, दसवें क्वेश्चन का दोस्तों बी ऑप्शन सही है, आणविक घड़ी मॉलिक्यूलर क्लॉक का उपयोग होता है, ठीक है ना। देखो दसवें का ए जितने लोगों ने बताया सबका गलत हो गया। एक तपस कुमार जेना ने बड़े समझदारी पूर्वक स्किप कर दिया। भैया स्किप का भी ऑप्शन है, स्किप कर दो, कम से कम निगेटिव मार्किंग में ना जाओ, ठीक है, स्किप का भी ऑप्शन है। तो अगला क्वेश्चन नेक्स्ट, एक माइक्रॉन किसके बराबर होता है? What is one micron equal to? भाई बताइएगा एक माइक्रॉन किसके बराबर होता है?
कुछ लोग अभी क्रोनोमीटर वाले ही क्वेश्चन पे चल रहे हैं, आठवें क्वेश्चन पे ही, सातवें पे चल रहे हैं, तो भैया अब तो ग्यारहवां क्वेश्चन आ चुका है। बिल्कुल दोस्त, एक माइक्रॉन बराबर होता है आपके zero point zero zero one millimetre के। डी ऑप्शन इसका करेक्ट है, ठीक है, डी ऑप्शन इसका करेक्ट है। बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया बट्टू सेल्स जी। अच्छा एक बात बताएं, ये बीस क्वेश्चन का टेस्ट है दोस्तों, जो लोग लेट में जुड़ रहे हैं उनको बता दूं, अगर आप क्वेश्चन का आंसर गलत करोगे तो ईमानदारी से माइनस एक बटा चार करके लास्ट में आपको टोटल बताना है कि इसका आंसर क्या होगा। दसवें का बी जिसने आंसर किया है, गड़बड़ा दिया है प्रदीप चौरसिया ने अपना आंसर, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन, आर्किमिडीज का नियम निम्नलिखित में से संबंधित है। Archimedes law relates law of flotation, right triangle, law of gravity, relation between current and voltage. Sir Archimedes का नियम जो है सर वो किससे संबंधित है दिए गए ऑप्शंस में से? अब ये क्वेश्चन कई लोग नहीं समझ पा रहे होंगे कि सर एक्चुअली इसका आंसर क्या होगा। भैया एक बार जरा लाइक करके चार सौ लोग प्लस हो जाओ, उसके बाद इस पे बात होगी। पहले भैया झट से चार सौ लोग प्लस हो जाओ, क्योंकि आज हम लोग करीब करीब छह सौ प्लस जाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो आर्किमिडीज का नियम निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? सर प्लवन के नियम से, ठीक है, बिल्कुल। बारहवें का ए एक बटा तीन है सर railway में, कोई बात नहीं, कटेगा एक बटा चार मार्क्स, ठीक है। मोहम्मद आसफ करे सर railway में एक बटा तीन माइनस निगेटिव होता है, लेकिन दोस्त आपके लिए आज है माइनस एक बटा चार, ठीक है। चलिए अगला, फाउंटेन पेन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? बहुत ही शानदार क्वेश्चन, ए कर दो सर जी, बिल्कुल यादव जी ए कर दिया है हमने। समिति अडाला जी, पर्वत, बबलू, रंजीत, अनामिका, स्वतंत्रता, स्वतंत्रता, स्वर्णलता, सॉरी स्वर्णलता प्रधान जी, सॉरी कीनू, नीलमणि, शिवानी जी, आंसर करिए दोस्तों। फाउंटेन पेन किस सिद्धांत पे कार्य करता है? तो सभी लोगों को याद है सर, ये केशिका क्रिया, ये कोशिका नहीं होगा, केशिका होगा, केशिकत्व के क्रिया, कैपिलरिटी सेल एक्टिविटी नहीं दोस्त, केशिका क्रिया, ठीक है ना। इसको नल एंड वाइड कर दिया जाए, कैपिलरिटी के ला पे ये कार्य करता है, ठीक है ना, कैपिलरिटी ला जिसे आप केशिकत्व का नियम कहते हो, ठीक है, कैपिलरिटी का ला जिसे आप केशिकत्व का नियम कहते हैं, ठीक है, कोशिका ला नहीं होता, वो ट्रांसलेशन एरर है, ठीक है। चलिएगा अगला, हाँ बिल्कुल कैपिलरी एक्शन पे काम करता है कीनू जी, बिल्कुल सही है आपका, ठीक है। अगला, एक तांबे की छड़ है और दूसरी इस्पात की, बहुत बढ़िया भाई, एक तांबे की ये छड़ है और दूसरी इस्पात की है, दोनों को पानी में डालने पर जैसा उत्क्षेप होता है, एक जैसा उत्क्षेप होता है, मतलब सिमिलर अपटेक दोनों लेते हैं, तांबे की छड़ डाल दो या इस्पात की, इस प्रकार दोनों का वॉल्यूम सेम है या इक्वल वेट के हैं इस वजह से, या डेंसिटी में दोनों समान है इस वजह से, या मास इन सेम है। अब इस क्वेश्चन को मैं कहूंगा कि ये है स्टैंडर्ड क्वेश्चन railway के पॉइंट ऑफ व्यू से।
सारे क्वेश्चन स्टैंडर्ड नहीं हो सकते, सारे लो लेवल नहीं हो सकते, सारे मॉडरेट नहीं हो सकते। हर क्वेश्चन अपनी क्वालिटी के अनुसार अप एंड डाउन करता रहता है। सर चौदहवें क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा बी, भार समान है। चौदहवें क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, जब उनके भार समान होंगे तो वो सिमिलर अपटेक लेंगे, ठीक है ना। तो दोस्तों इसका बी ऑप्शन करेक्ट है, बी ऑप्शन इसका करेक्ट है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, फुहारा या स्प्रेयर निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर कार्य करता है? ये सिद्धांत वाले लिफ्ट वाले क्वेश्चन एक आपके पेपर में रहेगा। तो भैया अच्छा, जो लोग अभी तक चैनल को यार सब्सक्राइब नहीं किए हो ना, फिजिक्स के इसी तरीके के शानदार क्वेश्चंस के लिए दोस्तों प्लीज चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर करें, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर करें। फुहारा स्प्रेयर निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर कार्य करता है, बताइएगा दोस्तों। आज का जो टेस्ट होगा मात्र मैं आपको टेस्ट के लिए बीस मिनट ही प्रोवाइड करूंगा, ठीक है, मात्र बीस मिनट ही प्रोवाइड करूंगा। बीस मिनट से ज्यादा की आज की क्लास नहीं रहेगी, ये आप देख लीजिएगा। सर पंद्रहवें क्वेश्चन का जो आंसर है वो है ए, बर्नौली के सिद्धांत पे कार्य करता है। देखो अब यहां पे रंजीत रॉय ने गलत कर दिया, राजीव रंजन कश्यप ने गलत कर दिया, ठीक है। तो भैया ये याद रखना। अगला, पृष्ठ तनाव किसके कारण पैदा होता है? What causes page stress नहीं, सरफेस टेंशन, ठीक है ना। पृष्ठ तनाव मतलब आपका सरफेस टेंशन, इंग्लिश हो जाएगी सरफेस, what causes आपका सरफेस टेंशन, ठीक है, बताइएगा। जो भी दोस्त लास्ट में जुड़े हैं बता दूं, बीस क्वेश्चन का दोस्तों फिजिक्स का टेस्ट चल रहा है। इस टेस्ट में आपके सही मार्क्स के लिए एक नंबर और गलत करने पे एक बटा चार आप निगेटिव मार्किंग में भी जाओगे। साथ ही साथ आपको लास्ट में अपने मार्क्स भी बताने हैं। नीलमणि कुमार जी, ठीक है ना, अरुण नायक, तपस कीनू पर्व पर्वत नायक जी, रोहित वर्मा, अखिलेश, प्रदीप चौरसिया, भैया विवेक ऑफिशियल, ठीक है, विवेक ऑफिशियल लिख रहे हैं सर आप आ, आपका पढ़ाया कुछ नहीं आया एसएससी में। विवेक भाई जब नहीं आया तो तुम क्या करने चैनल पे समय बर्बाद करने आए हो? भाई आप जाओ कोई और अच्छा फैकल्टी ढूंढो और उनसे पढ़ लो, ठीक है विवेक जी। लेकिन ये बड़ा बड़ा जो कमेंट कर रहे हो, हमारे दोस्त जानते हैं कि मैं जो एसएससी में पढ़ाता हूं वो आता है कि नहीं और मैं किस लगन से उसको पढ़ाता हूं। तो विवेक जी तुरंत आप उस टीचर की तलाश में जाएं जो आपको हमसे बेहतर पढ़ा पाए, ये मेरा आपसे विनम्र निवेदन है, ठीक है। और मैं उन फैकल्टीज में से नहीं दोस्त जो कमेंट देख के रुक जाता हूं, मैं रिप्लाई तुरंत दे देता हूं, ठीक है। सोलहवें क्वेश्चन का आंसर सर बी हो जाएगा, cohesive and force between molecules, ठीक है। तो दोस्तों विवेक जी को आप लोग भी एक बार सलाह दे दें कि वो अदर के लिए मूव कर लें, अपने लिए बेहतर फैकल्टी देखते हुए। Best of luck Vivek ji, ठीक है, बाय बाय। पसीने का मुख्य उपयोग क्या है? The main use of sweat is, ठीक है ना, बैच में करंट अफेयर के लेक्चर होंगे कि नहीं? विष्णु यार देखो कौन से बैच की बात कर रहे हो तुम, उसका पूरा सिलेबस देख लो विष्णु, ठीक है ना। चलिएगा बताइएगा, पसीने का मुख्य उपयोग देखना दोस्त, वास्तव में जो पसीने स्वेटिंग का मुख्य उपयोग है ना, वो आपके शरीर के तापमान को कंट्रोल करने के लिए है, ठीक है। कितने लोग सही आंसर किए सत्रहवें का? बिल्कुल ए ऑप्शन इसका सही होगा Kamini Mishra ji, in controlling body temperature, ठीक है चंदन जी और अधिराज जी। अब अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा, थर्मस बोतल में पेय पदार्थ को कुछ समय तक उसी ताप पर रखने के लिए उसकी दीवारों पर निम्न की परत लगाई जाती है। कुल मिला जुला करके जो आपका हम लोग थर्मस यूज करते हैं दोस्त, ठंडे को ठंडा गर्म को गर्म रखने के लिए, उसके अंदर जो कोटिंग होती है वो ये पूछना चाह रहा है दोस्त कि कोटिंग किसकी होती है। तो दोस्तों जो थर्मस होता है नॉर्मली जो उसमें कोटिंग होती है दोस्त वो किसकी होती है? सिल्वर परत, ठीक है ना। आप कभी बोतल के अंदर झांक करके देखिए, जो सामान्यतया होती है दोस्त वो किसकी होती है? सिल्वर की। दोस्तों अट्ठारह क्वेश्चन हो चुके हैं, सभी को बीस क्वेश्चन के बाद अपना रिजल्ट घोषित करना है कि उनके मार्क्स कितने आए आज के फिजिक्स के सेशन में। और हाँ, कल से डिटेल स्टडी होगी किस सब्जेक्ट की, हिस्ट्री की। हर एक क्वेश्चन पे इतनी इंफॉर्मेशन रहेंगे, आप जानते हो कि जब मैं हिस्ट्री पढ़ाऊं तो आपको कितनी इंफॉर्मेशन दे सकता हूं। तो जो लोग आज नहीं आए उनको इन्फॉर्म कर देना कि भाई कल से हिस्ट्री चार दिन लगातार शानदार धुआंधार। In a pressure cooker the food cooks in a short time because, pressure cooker में दोस्तों सुग्रीव पांडे जी गुड इवनिंग मेरे दोस्त, राहुल बबलू केसरी, नीति कालोट जी, स्मितिक, Richa, Akhilesh, Siddharth, Rajiv, butterfly, Alok Kumar ji, new student हूं सर, नेम ले लो। बिल्कुल आलोक, चलो भैया आपका नाम ले लिए, लेकिन ये आंसर करो। राधे राधे। चलो भैया उन्नीसवें क्वेश्चन का आंसर, प्रेशर कुकर में खाना कम समय में पकता है क्योंकि, क्यों कम समय में पकता है भाई? क्योंकि अधिक दाब के कारण उबलते पानी का ताप बढ़ जाता है, ठीक है ना। मतलब इसका आंसर क्या हो जाएगा? C option. भाई अब देखो मैं आ, स्वीटी सिंह जी, टाइमिंग है मेरे क्लास की डेली शाम सात बजे, सुबह ग्यारह बजे, ये मेरे क्लास की डेली टाइमिंग है। शाम सात बजे NTPC के लिए मैं पढ़ाता रहता हूं और सुबह ग्यारह बजे S S C, C H S L, C G L इनके लिए पढ़ाता रहता हूं, ठीक है ना। ठीक है मोनिका कुमारी जी, बिल्कुल क्वेश्चन लाएंगे, परेशान मत होइए। अगला आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन, यदि हवा का तापमान बढ़ता है तो उसकी जल वाष्प ग्रहण करने की क्षमता, ठीक है ना, जल वाष्प ग्रहण करने की क्षमता क्या हो जाएगी दोस्तों? उसकी जल वाष्प ग्रहण करने की क्षमता भी बढ़ जाएगी। अरे तापमान यदि बढ़ जाएगा तो आप जाहिर सी बात है कि वो मॉइस्चर को, वाटर वेपर को अपने अंदर सोखने की क्षमता भी उसकी बढ़ जाएगी, इसमें तो कोई डाउट है ही नहीं, ठीक है ना। मॉक टेस्ट लाइव राज्यपाल चौहान जी, आप अड्डा टू फोर सेवन को एक मेल कर लें, हो जाएगा आपका काम, ठीक है। तो ये बीस क्वेश्चन। अब चलिए, अब जल्दी जल्दी अपने आंसर्स बताइए मुझे कि आपने कितने आंसर सही किए, आप लोगों के कितने इन बीस क्वेश्चंस में से आंसर सही हुए। मैं सभी के कमेंट बॉक्स के साथ जुड़ूंगा और सभी लोग प्लीज मुझे बताइए। पंकज कुमार का है सर मेरा पंद्रह सही हुआ, ठीक है। पंकज कुमार का कमेंट है सर मेरा पंद्रह क्वेश्चन सही हुआ, ठीक है। तो भैया पंद्रह क्वेश्चन सही हो चुके हैं पंकज कुमार जी के। और जरा बताइए, और हाँ भाई ये Y one eighty two code है, इसके जरिए आप बासठ परसेंट ऑफ का फायदा उठा करके इन टेस्ट सीरीज को परचेस कर सकते हैं। टेस्ट दो बहुत जरूरी है। सभी लोग आंसर करिए किसके कितने मार्क्स आए, मैं मार्क्स देखना चाहता हूं। विनोद यादव सोलह नंबर, रंजन कुमार पंद्रह, बबलू केसरी बारह, अंकित आर्या पंद्रह, सुधीर सत्रह पॉइंट सेवन फाइव, साजिद सनी बारह दशमलव पांच, सुग्रीव यार ये टू टू लिखे हो, सुग्रीव फिफ्टी फिफ्टी, रविचंद्रन पंद्रह मेरे सही हैं, नीलमणि जी सत्रह, अजय कुमार जी सर मेरा चौदह सही हुआ, तपस कुमार जेना के बारह, राजेश चिचवारे, अधीज राजा चिचवारे जी के सही हुए हैं सत्रह, अधिराज चौधरी बारह, ठीक है। चंदन शर्मा सर मैं लेट से ज्वाइन हुआ हूं सर, कोई बात नहीं चंदन, अगली बार टेस्ट देना। कामनी आपके सही हुए हैं सत्रह, तो चौदह। अब एक ओवरऑल व्यू आपको बता दूं दोस्त कि बहुत बढ़िया सुधीर, स्वीटी सिंह के तेरह, टीकम सिंह के पंद्रह, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, शानदार दोस्तों शानदार। रानिल प्रिंस के चौदह नंबर आए, अजित मौर्य के चौदह, रजनी परमार सर जी लेट हो गई, कोई बात नहीं, ठीक है। अच्छा, जिन लोगों के दोस्त आज के फिजिक्स के टेस्ट में चौदह से कम मार्क्स आए हैं, प्लीज आप लोग एक बार पूरे फिजिक्स को दोबारा रिवाइज करिए। दोस्तों जिन लोगों के चौदह प्लस मार्क्स आए हैं रेगुलर रिवीजन करते रहिए, और जिन लोगों ने बारह से या दस से भी कम मार्क्स हासिल किए हैं दोस्त, वर्क हार्ड भैया, आपको बहुत मेहनत करने की जरूरत है फिजिक्स में, नहीं railway गड़बड़ा जाएगा, ठीक है ना। और दोस्त आज के क्वेश्चन की पीडीएफ मेरे टेलीग्राम ग्रुप से जरूर ले लेना, इनमें से कोई एक क्वेश्चन आप में फंस सकता है, ठीक है ना। हाँ बिल्कुल कोलीपारा कृष्णन जी, मैं आपकी बात का ध्यान रखूंगा, ठीक है। तो याद रखिएगा, नो सर दो ही क्वेश्चन मिला मुझे ले, ओके सुग्रीव पांडे ये बोले, ओके ओके। तो चलो दोस्तों आज के लिए इतना ही। आ, साक्षी शर्मा जी, आपके क्रैश कोर्स बैच जो NTPC का आप कह रही हो वो छब्बीस अक्टूबर से स्टार्ट होगा, और इस NTPC के क्रैश कोर्स बैच से दोस्तों आप लोग भी जुड़ जाओ दोस्त इस Y one eighty two code का प्रयोग करके। एक बात समझना दोस्त, मैं बार बार आपको इस Y one eighty two code का प्रयोग करके बासठ परसेंट ऑफ पे Crash course, N T P C crash course से जुड़ने के लिए इसलिए भी बोल रहा हूं क्योंकि यार कहीं ना कहीं मुझे आपसे कुछ सालों का अधिक अनुभव है और मैं उस अनुभव के आधार पे बता रहा हूं दोस्त, एक बार आखिरी के चालीस से पचास दिन लग करके पढ़ लोगे ना, वो एक रिदम में ला देगा। जो थोड़ा बहुत भूले होगे ना, वो एक रिदम में आ जाएगा। कम समय में ज्यादा चीज कवर हो जाएगी। तो अभी भी जो लोग नहीं जुड़े हैं NTPC क्रैश कोर्स से, जो अड्डा स्टोर पे दोस्तों मौजूद है, छब्बीस अक्टूबर से शुरू हो रहा है। ये आप बैच कहां से लोगे और इस कोड का प्रयोग कहां करोगे, तो दोस्तों आपको जाना है अड्डा टू फोर सेवन डॉट कॉम पे। जब आप अड्डा टू फोर सेवन डॉट कॉम पे जाओगे दोस्त, तो आपको वहां मिलेगा अड्डा स्टोर। क्या मिलेगा? अड्डा स्टोर। और उस अड्डा स्टोर पे NTPC क्रैश कोर्स सर्च करके वाई वन एटी टू code का प्रयोग करके आप इस बैच से जुड़ जाइए, ठीक है ना। तो thank you so much my dear students. फिर आपसे कल सुबह ग्यारह बजे और कल शाम सात बजे मुलाकात होगी। Thank you so much my dear students.